हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Exam Is On पे। तो एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ 27 जुलाई 2021 के इंपॉर्टेंट इवेंट्स के साथ। आप कंप्लीट वीडियो ध्यान से देखें क्योंकि लास्ट में आपको दो क्वेश्चंस के जवाब देने हैं। देखिए, ये वो आर्टिकल्स हैं जिनको हमने पीआईबी एनालिसिस में ऑलरेडी कवर कर लिया है, इसलिए यहाँ पे कवर नहीं करेंगे। आज का पहला क्वेश्चन है, रुद्रेश्वरा टेम्पल, रुद्रेश्वरा मंदिर हाल ही में यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया है। ये कहाँ स्थित है? रुद्रेश्वरा टेम्पल ये स्थित है तेलंगाना में। कहाँ पे? तेलंगाना में। ये देख लीजिए आपका, ये है रुद्रेश्वरा टेम्पल, ये तेलंगाना के मुलुगु डिस्ट्रिक्ट में है। कहाँ पे? मुलुगु डिस्ट्रिक्ट में है। कुछ दिन पहले ही यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी इसकी फोर्टी फोर्थ मीटिंग हुई थी वर्चुअल तरीके से। इस समय जो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी है इसका प्रेसिडेंट कौन है? चाइना, याद रखिएगा। तो उसने क्या किया, रुद्रेश्वरा टेम्पल को यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल कर लिया। रुद्रेश्वरा टेम्पल इसको तेलंगाना में बनाया गया था 1213 ईस्वी में। कौन सी डायनेस्टी में बनाया था? काकतीय एम्पायर ने बनाया था। काकतीय राजा थे गणपति देव, उनके जनरल थे रिचर्ला रुद्रा, उनके द्वारा ये रुद्र से रुद्रेश्वरा टेम्पल बनाया गया था। देखिए, पहली बार इंडिया में एटीन, 1983 में ये चार साइट्स थी जिनको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया था। अब रुद्रेश्वरा टेम्पल भी शामिल किया जा चुका है, तो कई सारी साइट्स हो गई हैं इंडिया से। कुछ दिन पहले ही मध्य प्रदेश के ग्वालियर और ओरछा डिस्ट्रिक्ट्स को यूनेस्को के अर्बन लैंडस्केप प्रोजेक्ट में भी शामिल किया गया था, तो ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कारगिल विजय दिवस ये किस डेट को मनाया जाता है? तो कारगिल विजय दिवस ये मनाते हैं हम लोग 26 जुलाई को। कब? 26 जुलाई को। ये देख लीजिए, पाकिस्तान पर विजय हम लोग, हम लोगों ने विजय पाई थी 1999 26 जुलाई को। देखिए, कारगिल विजय दिवस ऑपरेशन विजय की याद में मनाया जाता है, जो कि 26 जुलाई को सक्सेस हुआ था कारगिल लाइन ऑफ कंट्रोल पर। ऑपरेशन विजय के साथ साथ एक ऑपरेशन सफेद सागर यानी व्हाइट सी भी लॉन्च किया गया था कारगिल के वॉर के दौरान 1999 में, तो ये भी याद रखिएगा। 60 दिनों तक चला था कारगिल का वॉर। तो ऑपरेशन विजय के उपलक्ष्य में 26 जुलाई को ऑपरेशन विजय दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस कंट्री द्वारा आईएसए के फ्रेमवर्क एग्रीमेंट को रेटिफाई कर दिया गया है? तो एक नई कंट्री हो गई है स्वीडन। स्वीडन नई कंट्री है जिसने आईएसए फ्रेमवर्क को रेटिफाई कर दिया है। इसका मतलब इंटरनेशनल सोलर अलायंस की मेंबर हो गई है। तो स्वीडन नई मेंबर हो गई है आईएसए की। 2018 में प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने स्वीडन को विजिट किया था, उस दौरान दोनों के बीच में बात हुई थी कि आईएसए को स्वीडन ज्वाइन करेगा और रिसेंटली इसने ज्वाइन कर लिया है। पहले आईएसए इंटरनेशनल सोलर अलायंस में सिर्फ 121 मेंबर हो सकते थे, लेकिन अब यूएन का कोई भी मेंबर आईएसए का मेंबर हो सकता है। पहले था ट्रॉपिक ऑफ कैंसर या फिर ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, इनके बीच वाली कंट्री ही ज्वाइन कर सकती थी। आईएसए की बात करें 2015 में स्थापना हुई थी कोप 21 के दौरान, यानी पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट के दौरान इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर है गुरुग्राम हरियाणा में। डायरेक्टर जनरल है अजय माथुर। इंडिया और फ्रांस इस समय को चेयरपर्सन है आपके आईएसए के।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंगापुर का सनसीप, इसके द्वारा वर्ल्ड का लार्जेस्ट फ्लोटिंग सोलर फार्म कहाँ बनाया जा रहा है? तो सिंगापुर के सनसीप द्वारा वर्ल्ड का लार्जेस्ट फ्लोटिंग सोलर फार्म बनाया जा रहा है इंडोनेशिया में। कहाँ पे? इंडोनेशिया में। ये देखिए, सिंगापुर के सनसीप द्वारा वर्ल्ड का largest solar floating solar farm बनाया जा रहा है इंडोनेशिया में। 2.2 गीगावाट कैपेसिटी होगी इसकी। इसको कहाँ बनाया जा रहा है? तो बतम आइसलैंड पर। बतम आइसलैंड इंडोनेशिया का है, वहीं पर ये फ्लोटिंग सोलर फार्म बनाया जा रहा है। कौन सा डैम है? तो दुरियांग कांग डैम, दुरियांग कांग डैम है, यानी दुरियांग कांग रिजर्वायर बतम आइसलैंड पर, वहीं पर वर्ल्ड का लार्जेस्ट फ्लोटिंग सोलर फार्म बनाया जा रहा है। देखिए, इंडोनेशिया चाहता है कि वर्ल्ड में सोलर एनर्जी की फील्ड में वो काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़े, इसीलिए ऐसे इनिशिएटिव ले रहा है। हालांकि ये जो वर्ल्ड का लार्जेस्ट फ्लोटिंग सोलर फार्म है 2024 तक बनकर तैयार हो जाएगा। कौन बना रहा है इसको? सिंगापुर, इंडोनेशिया में। सिंगापुर की बात करें, कैपिटल है सिंगापुर सिटी, करेंसी क्या है? Singapore dollar. प्रेसिडेंट है हलीमा याकूब और प्राइम मिनिस्टर कुछ समय पहले ही अपॉइंट हुए हैं ली जेन लूंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, bureau of civil aviation security, इसके डायरेक्टर जनरल कौन अपॉइंट हुए हैं? तो bureau of civil aviation security, इसके डायरेक्टर जनरल बने हैं नासिर कमाल। कौन? नासिर कमाल। ये देख लीजिए, ये हैं नासिर कमाल, ये bureau of civil aviation security के नए डायरेक्टर जनरल बने हैं। 1986 बैच के यूपी कैडर के आईपीएस ऑफिसर हैं नासिर कमाल और अब bureau of civil aviation security के डायरेक्टर जनरल बन गए हैं। 31 जुलाई 2022 तक बने रहेंगे। Bureau of civil aviation security ministry of civil aviation के तहत आता है। इसकी स्थापना हुई थी 1978 में। इस समय मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन किसके पास है? ज्योतिरादित्य सिंधिया नए अपॉइंट हुए हैं, याद रखिएगा, पहले हरदीप सिंह पुरी के पास था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, an ordinary life portrait of an Indian generation, ये बुक किसने लिखा है? एन ऑर्डिनरी लाइफ ये बुक लिखी गई है अशोक लवासा के द्वारा। अशोक लवासा जी इलेक्शन कमिश्नर रह चुके हैं, हालांकि अब एडीबी में वाइस प्रेसिडेंट हैं। तो अशोक लवासा जी ने एक बुक लिखी है एन ऑर्डिनरी लाइफ, ये बुक किसके विषय में है? तो अशोक लवासा जी के फादर उदय सिंह के विषय में है। तो याद रखिएगा, एन ऑर्डिनरी लाइफ ये बुक किसने लिखी है? अशोक लवासा जी, जो कि इस समय एडीबी में, एशियन डेवलपमेंट बैंक में क्या है? वाइस प्रेसिडेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अमित शाह जी द्वारा इंटर स्टेट बस टर्मिनल किस स्टेट में इनॉग्रेट किया गया है? तो अमित शाह जी ने मेघालय में inter state bus terminal inaugurate किया है। इससे भी इंपॉर्टेंट ये है कि ये पूछा जाएगा आपसे, अमित शाह जी ने क्रायोजेनिक ऑक्सीजन प्लांट और पेडियाट्रिक वार्ड कहां पर अनवील किया है? तो cryogenic oxygen plant, inter state bus terminal, paediatric ward, ये सब अमित शाह जी ने मेघालय में इनॉग्रेट किए हैं, शिलोंग में। ये देख लीजिए, शिलोंग में इनॉग्रेट किया गया है। ये जो इंटर स्टेट बस टर्मिनल है इसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी कोऑपरेट कर रही है, तो 50 करोड़ की लागत से बना है।
देखिए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया चाहती है 2023-24 तक नॉर्थ ईस्ट का डेवलपमेंट ढंग से हो पाए और ये रेल रोड कनेक्टिविटी से जुड़ पाए। मेघालय की बात करें तो गारो, खासी, जयंतियाँ पहाड़ियाँ मेघालय में ही है। कैपिटल है शिलोंग। चीफ मिनिस्टर कौन है? कॉनराड संगमा। गवर्नर कौन है? सत्यपाल मलिक। और वर्ल्ड में सबसे ज्यादा बारिश वाला स्थान मासिन राम मेघालय में ही पाया जाता है, याद रखिएगा। North East India traditional fashion week हाल ही में इसका कौन सा एडिशन इनॉग्रेट किया गया है? तो North East India traditional fashion week का पांचवा एडिशन इनॉग्रेट किया है। किसने इनॉग्रेट किया है? तो minister of social justice and empowerment Virendra Kumar द्वारा North East India traditional fashion week का पांचवा एडिशन इनॉग्रेट किया गया है। देखिए, अभी तक social justice and empowerment minister कौन थे? थावर चंद गहलोत। लेकिन अब कौन है? वीरेंद्र कुमार, इतना याद रखिएगा। ये North East India traditional fashion week, इसका पर्पस क्या है? नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में साथ ही साथ इंडिया में जो इंडिया का ट्रेडिशनल फैशन है उसको प्रमोट करना। ये North East India traditional fashion week इसको ऑर्गेनाइज कौन करता है? तो National Institute for Empowerment of Person with Visual Disabilities, जो कि देहरादून में स्थित है, वो इसको ऑर्गेनाइज करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2019 के दौरान एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस एक्सपोर्टर की लिस्ट में इंडिया की क्या रैंक है? तो डब्ल्यूटीओ ने 2019 के लिए एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस एक्सपोर्टर की लिस्ट जारी की है, इसमें इंडिया की रैंक है नाइन्थ। तो पिछली, पिछले 25 वर्षों में ऐसा पहली बार हुआ है जब इंडिया टॉप 10 में शामिल हुआ है एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन के मामले में, यानी एक्सपोर्ट के मामले में। 2019 में इंडिया की नाइन्थ रैंक है। ग्लोबल एग्रीकल्चरल एक्सपोर्ट का 3.1% इंडिया से जाता है। वहीं सिर्फ मीट और एडिबल मीट की बात करें तो इंडिया की एट्थ रैंक है। तो एग्रीकल्चरल एक्सपोर्टर में इंडिया की नाइन्थ रैंक है और मीट एक्सपोर्टर में इंडिया की एट्थ रैंक है। देखिए, पहले यूएस टॉप पर रहता था टोटल एग्रीकल्चरल एक्सपोर्टर की लिस्ट में, लेकिन अब यूरोपियन यूनियन जो है एग्रीकल्चरल एक्सपोर्टर की लिस्ट में टॉप पे रहता है। ब्राजील थर्ड प्लेस पे आ गया है और चाइना फोर्थ प्लेस पे। इंडिया नाइन्थ प्लेस पे है, आपको ये याद रखना है। डब्ल्यूटीओ की बात करें, 1995 को स्थापना हुई थी, गैट को रिप्लेस किया था डब्ल्यूटीओ ने। डब्ल्यूटीओ का हेडक्वार्टर है जिनेवा में। फर्स्ट फीमेल डायरेक्टर जनरल कौन है? नगोजी ओकोंजो इवेला, जो कि नाइजीरिया से बिलोंग करती हैं और 164 डब्ल्यूटीओ की टोटल मेंबर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस पैरामिलिट्री फोर्स ने सीडैक के साथ एक एमओयू साइन किया है अपनी फोर्स को ट्रेंड करने के लिए? तो सीआरपीएफ ने सीडैक के साथ, Centre for Development of Advance Computing, उसके साथ एमओयू साइन किया है ताकि अपने पर्सन्स को वो ट्रेंड कर सके। ये देखिए, सीआरपीएफ और सीडैक, इन्होंने आपस में एमओयू साइन किया है ताकि सीआरपीएफ के जो पर्सन है उनकी टेक्निकल एबिलिटीज को बेहतर किया सके। सीआरपीएफ की बात करते हैं, Central Reserve Police Force, India oldest reserve police force है, 1939 में स्थापना हुई थी, न्यू दिल्ली में हेडक्वार्टर है। मोटो क्या है? Service and loyalty. कुछ दिन पहले ही आईपीएस कुलदीप सिंह इसके डायरेक्टर जनरल बने थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरोपा क्लिपर मिशन ये किस स्पेस एजेंसी द्वारा लॉन्च किया जाएगा? तो यूरोपा क्लिपर मिशन नासा द्वारा लॉन्च किया जाएगा। किसके द्वारा? नासा द्वारा। देख लीजिए, नासा द्वारा जुपिटर के मून यूरोपा के लिए एक मिशन लॉन्च किया जाएगा फॉल्कन हैवी रॉकेट से। इसका नाम होगा यूरोपा क्लिपर मिशन। अक्टूबर 2024 में लॉन्च किया जाएगा फॉल्कन हैवी रॉकेट से। यूरोपा क्लिपर मिशन, देखिए यूरोपा जो है ये जुपिटर का एक मून है, आइस से जमा हुआ है, तो इसकी आइस की स्टडी पर्पस के लिए ये यूरोपा क्लिपर मिशन लॉन्च किया जा रहा है नासा द्वारा। नासा की बात करें, National Aeronautics and Space Administration 1958 में स्थापना हुई थी, वॉशिंगटन में हेडक्वार्टर है और बिल नेल्सन नासा के एडमिनिस्ट्रेटर हैं। आईएफसी इंटरनेशनल फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन ने ग्रीन हाउसिंग के लिए एचडीएफसी बैंक को कितना फंड एलोकेट किया है या फिर ग्रांट दी है? तो आईएफसी द्वारा एचडीएफसी लिमिटेड को 250 मिलियन डॉलर, कितने? 250 मिलियन डॉलर दिए गए हैं। ये देख लीजिए, आईएफसी जो कि world bank, world bank group का एक आर्म है, उसने एचडीएफसी लिमिटेड को 250 मिलियन डॉलर दिए हैं ताकि ग्रीन हाउसिंग प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट किया जा सके। ये प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के हाउसिंग फॉर ऑल प्रोजेक्ट में भी हेल्प करेगा। देखिए, ग्रीन हाउसिंग कार्बन एमिशन को कम करने में हेल्प करता है। आपसे एग्जाम में ये भी पूछ सकते हैं कि आईएफसी ने किस इंडियन बैंक को 250 मिलियन डॉलर दिए हैं ग्रीन हाउसिंग को प्रमोट करने के लिए, तो वो है एचडीएफसी बैंक। या फिर आपसे ये पूछ सकते हैं कि एचडीएफसी बैंक को किसके द्वारा 250 मिलियन डॉलर दिए गए हैं ग्रीन हाउसिंग को प्रमोट करने के लिए, तो वो है आईएफसी। तो कैसे भी क्वेश्चन घुमा के आ सकता है, आप याद रखिएगा। इंटरनेशनल फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन की बात करें तो वर्ल्ड बैंक ग्रुप इसका एक मेंबर है, 1956 में स्थापना हुई थी, वॉशिंगटन डीसी में हेडक्वार्टर है। सीईओ कौन है? मैक्तर डियोप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रमोद भगत, इनको इंडियन स्पोर्ट्स ऑनर 2019 के लिए differently abled sport person of the year award से सम्मानित किया गया है। प्रमोद भगत किस स्टेट से बिलोंग करते हैं, किस फील्ड से रिलेटेड है, सॉरी, तो ये रिलेटेड है बैडमिंटन से। ये देख लीजिए, world number 1 para shuttler player हैं प्रमोद भगत, ओडिशा से बिलोंग करते हैं। हाल ही में इंडियन स्पोर्ट ऑनर 2019 के लिए इनको differently abled sports person of the year award से सम्मानित किया गया है। ये यहाँ आपके प्रमोद भगत, याद रखिएगा। ये जो आपका इंडियन स्पोर्ट ऑनर अवार्ड है ये आरपी संजीव गोयनका ग्रुप से दिया जाता है, 2017 से दिया जा रहा है। प्रमोद भगत का नाम याद रखिएगा, इंडिया के पैरा शटलर्स हैं, इनको differently abled sport person of the year award से सम्मानित किया गया है। ये ओडिशा से बिलोंग करते हैं और 24 तारीख से 24 अगस्त से जो टोक्यो में पैरालंपिक्स हो रहे हैं उसमें इंडिया को रिप्रेजेंट करेंगे सिंगल एंड मिक्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीजो इलेक्ट्रिक मॉलिक्यूलर क्रिस्टल ये आई आई एस ई आर ने किसके साथ मिलकर बनाया है? तो पीजो इलेक्ट्रिक मॉलिक्यूलर क्रिस्टल इसको बनाया है आई आई एस ई आर और आई I T Kharagpur ने। इंडिया की ओल्डेस्ट आई I T है खड़गपुर।
देखिए, Indian Institute of Science Education and Research यानी आई आई एस ई आर, इन्होंने आई I T Kharagpur के साथ मिलकर piezo electric molecular crystal develop किया है। ये पीजो इलेक्ट्रिक मॉलिक्यूलर क्रिस्टल, इसका काम क्या होगा? देखिए, पीजो इलेक्ट्रिक मॉलिक्यूलर क्रिस्टल जितने भी स्पेसक्राफ्ट डैमेज हो जाते हैं तो उनको ऑटोमेटिकली रिपेयर करने में काम करेगा। तो रखिएगा, पीजो इलेक्ट्रिक मॉलिक्यूलर क्रिस्टल, इसको आई आई एस ई आर ने बनाया है। किसके साथ मिलकर? आई I T Kharagpur के साथ मिलकर। Indian Institute of Science Education and Research की बात करते हैं, 2006 में स्थापना हुई थी, चेयरमैन है अरविंद नट्टू, और ये कहाँ पे है? कोलकाता में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल रिसर्च फाउंडेशन, इसको स्थापित करने के लिए कितना बजट एलोकेट किया गया है या फिर प्रपोज किया गया है? तो पचास हजार करोड़ रुपए प्रपोज किए गए हैं नेशनल रिसर्च फाउंडेशन के लिए। ये देख लीजिए, पचास हजार करोड़ रुपए अगले पांच वर्ष तक इन्वेस्ट किए जाएंगे नेशनल रिसर्च फाउंडेशन के लिए। पर्पज क्या है? इंडिया में रिसर्च इकोसिस्टम को बेहतर करना। तो नेशनल रिसर्च फाउंडेशन पचास हजार करोड़ रुपए अगले पांच वर्ष के लिए। एजुकेशन मिनिस्ट्री के तहत इसको सेटअप किया जाएगा और नए एजुकेशन मिनिस्टर कौन है? डॉक्टर धर्मेंद्र प्रधान। तो सब लोग चेंज हो गए हैं बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांग्लादेश के फकीर आलमगिरी, हाल ही में इनका निधन हो गया, ये क्या थे? तो ये जाने माने फोक सिंगर थे, लोकगीत थे, लोक गायक सॉरी। ये हैं फकीर आलम, बांग्लादेश से बिलोंग करते थे, जाने माने लोक गायक यानी फोक सिंगर थे। नाम याद रखिएगा फकीर आलमगिरी। बस इतना ही इंपॉर्टेंट है इनके लिए। ये आज की वीडियो से क्वेश्चन है, I hope कि आप इजीली इनका जवाब दे पाएंगे। जल्दी मिलते हैं आप सभी नेक्स्ट वीडियो में, तो तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।